अगर गलती ढूंढनी हो तो ऐसे ढूंढे। एक्सप्लेनेशन में है, तारीफ और सच्ची प्रशंसा से बात शुरू करें। तो बेसिकली अगर आपको किसी के लिए कंप्लेन करना है, किसी के बारे में मतलब कुछ बुरा भी बताना है और उसको छुड़ाने के लिए चाहे जो भी या बेटर करने के लिए, तो आपको स्टार्टिंग तारीफ या प्रशंसा से करनी चाहिए। प्रशंसा को क्या बोलते हैं, वही कॉम्प्लीमेंट। तो कॉम्प्लीमेंट से स्टार्ट करना चाहिए बेसिकली। लेट्स से कि एक स्मोकर है जिसे आप स्मोकिंग का हैबिट छुड़ाना चाहते हो, तो ये मत बोलो कि आप स्मोकिंग क्यों करते हो, ये बहुत ही ख़राब आदत है, ये आपको छोड़ देनी चाहिए। ऐसा ऐसा करने के बजाय तो आप स्टार्टिंग करोगे उनके अच्छे गुण से। सपोज वो बहुत ही हार्ड वर्किंग पर्सन है तो और अपने फैमिली से बहुत प्यार करता है सपोज, तो आप इन बातों से स्टार्ट करोगे। देखो दोस्त, मैं जानता हूँ कि आप अपने फैमिली से बहुत ज़्यादा प्यार करते हो और ऐसे बहुत कम लोग होते हैं, तो इस तरह से बात स्टार्ट कर सकते हो एंड बता सकते हो कि आप काफ़ी हार्ड वर्किंग हो और ये आपके फैमिली के लिए काफ़ी अच्छा है, आपके फैमिली को काफ़ी ज़रूरत है। तो इस तरह से आप बात स्टार्ट कर सकते हो। बेसिकली उनका तारीफ कर सकते हो, उनका प्रशंसा कर सकते हो एंड then आप आ, उस पॉइंट पे आ सकते हो। तो लोगों को क्या है कि बुरा नहीं लगेगा सुनने में। आप उनके बैड हैबिट को ट्रिगर करोगे तो बुरा नहीं लगेगा। आप डायरेक्टली जब बैड हैबिट पे अटैक करते हो तो वो बुरा लगने लगता है, ये मेरा इंसल्ट कर रहा है, इस तरह का फील होने लगता है। लेकिन जब आप पहले तारीफ करते हैं, तीन चार जो भी तारीफ करते हैं, इसके बाद जब आप आते हैं आ, ये बैड हैबिट पे, तो उनको बस इमोशनली ये रियलाइज होता है कि ओके ये मेरे लिए केयर करता है एंड चाहता है कि मैं इस बैड हैबिट को ठीक करूं। तो ये डिफरेंस है दोनों में। तो इस वजह से आपको अगर कभी भी किसी का बैड हैबिट छुड़ाना है तो स्टार्ट विथ तारीफ एंड प्रशंसा। And by the way honest रहना इंपॉर्टेंट है, सच्चा रहना इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे ही झूठ मत बोलना कि तुम काफ़ी ज़्यादा मेहनती हो चाहे वो आलसी हो, तो ऐसा नहीं, हमेशा सच सच होना चाहिए और ईमानदार से ईमानदारी से तारीफ करना चाहिए।